नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। आज की बड़ी खबरें लेकर आए हैं। डिप्टी स्पीकर पद पर नहीं बनी बात, अब यहाँ पे विपक्ष ने उतारा अपना उम्मीदवार। यहाँ पे हो गया कड़ा मुकाबला, सदन में देखने को मिलेगी टक्कर। जी हाँ दोस्तों, पूरी बिग ब्रेकिंग न्यूज आगे शामिल की गई है। इसी के साथ जानेंगे, बीजेपी के सहयोगियों ने दिखानी शुरू कर दी आंखें, टीडीपी ने दे दी है स्पष्ट चेतावनी बीजेपी को। दूसरी तरफ बीजेपी सफाया करने में लगी है सहयोगियों का। बिहार से है कुछ बड़ी खबर और भी तमाम बेहद बड़ी खबरें आपके लिए हैं दोस्तों, आप लोग साथ में बने रहिए। और दूसरी तरफ आप भी मानते हैं 24 के आम चुनाव में विपक्ष मजबूती से उभरा है, तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, पहली खबर की ओर चलते हैं। देश के इतिहास में पहली बार स्पीकर के लिए होने वाला है चुनाव। ओम बिरला के खिलाफ कांग्रेस ने अपने सांसद के सुरेश को मैदान में उतारा। दोस्तों, स्पीकर पद पे लगातार ठनी हुई थी, विपक्ष डिप्टी स्पीकर पद की मांग कर रहा था। वहीं ये मांग पूरी न होने पर विपक्ष ने स्पीकर पद के लिए अपना उम्मीदवार उतार दिया। 26 जून की सुबह 11 बजे मतदान होगा। लोकसभा स्पीकर पद के लिए 26 जून की सुबह 11 बजे वोटिंग तय है। एनडीए की तरफ से ओम बिरला मैदान में दिखेंगे, विपक्ष की तरफ से के सुरेश। आपको बताते चलें, देश के इतिहास में पहली बार ऐसा होने जा रहा है। अभी तक सर्वसम्मति से स्पीकर का चुनाव हो जाता था, लेकिन यहाँ पे एनडीए की तरफ से ओम बिरला को उम्मीदवार बनाया गया और इंडिया ब्लॉक की तरफ से भी अपना उम्मीदवार उतार दिया गया। दोनों ही नेता अपना नामांकन दाखिल कर चुके। अब यहाँ पे चुनाव का इंतजार है जो कल होगा। वहीं दोस्तों, आप सभी को बताते चलें, विपक्ष को तो अच्छे से ही पता है कि उनके पास स्पीकर का चुनाव जीतने के लिए संख्या नहीं है। उसके बावजूद भी विपक्ष स्पीकर का चुनाव लड़कर एक तीर से दो शिकार करना चाहता है। पहला, सरकार को हर कदम पर इम्तिहान देना होगा और इतनी आसानी से कुछ भी मिलने वाला नहीं। और दूसरा, जो 234 सांसदों की संख्या बल है वह एकजुट है या कम हुए हैं या फिर संख्या में बढ़ोतरी हुई, ये भी पता चल जाएगा। इसके साथ ही आप सभी को बताते चलें, राहुल गांधी ने एक बड़ी जानकारी भी साझा की है। राहुल गांधी ने कहा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को फोन आया। उन्होंने कहा कि आप हमारे स्पीकर को सपोर्ट करिए। पूरे विपक्ष ने साफ कहा कि हम स्पीकर को सपोर्ट करेंगे, लेकिन डिप्टी स्पीकर पद विपक्ष को मिलना चाहिए। राजनाथ सिंह ने कहा कि कॉल रिटर्न करेंगे मल्लिकार्जुन खड़गे को, लेकिन उन्होंने कॉल रिटर्न नहीं किया। और पीएम मोदी कह रहे हैं कि सहयोग हो, लेकिन हमारे नेता की इंसल्ट की जा रही, सरकार की नीयत साफ नहीं। राहुल गांधी ने कहा, पूरा देश जानता है, पीएम मोदी के शब्दों का कोई मतलब नहीं है।
स्पष्ट है, बीजेपी ने यहाँ पर चालाकी दिखाने की पूरी कोशिश की है। स्पीकर पद पे तो यहाँ पे सपोर्ट ले लेते विपक्ष का, लेकिन बाद में डिप्टी स्पीकर पद देने से मुकर जाते और इस बात को यहाँ पे विपक्षी नेताओं ने भांप लिया और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, अपना उम्मीदवार मैदान में उतार दिया है। वहीं सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने साफ कर दिया कि अगर सरकार डिप्टी स्पीकर पद नहीं देगी तो हम भी समर्थन नहीं देने वाले। हमारी मांग साफ थी कि डिप्टी स्पीकर पद हमें मिले, लेकिन कोई स्पष्ट जवाब न मिलने से हमने भी उम्मीदवार उतारा है। यहाँ पे डील ये होने वाली थी कि उन्होंने बीजेपी वालों ने पहले कहा कि स्पीकर पद के लिए आप अपनी सहमति दीजिए और हस्ताक्षर करिए, डिप्टी स्पीकर पद के लिए बाद में बात करेंगे, जबकि यहाँ पे दोनों चीज़ों को फाइनल बात करने का कहा गया था। ये यहाँ पे सामने जानकारी निकल के आई है दोस्तों। बीजेपी यहाँ पे चालाकी दिखाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने मुंहतोड़ जवाब दिया है। एक दलित नेता को गठबंधन की तरफ से स्पीकर पद का उम्मीदवार बना दिया गया। संदेश काफी स्पष्ट और साफ है दोस्तों, विपक्ष की राजनीति फिलहाल संविधान और दलितों के अधिकारों की सुरक्षा के आसपास रहने वाली है। इसके साथ ही बीजेपी के सहयोगी अब उसे आंखें दिखाने लगे हैं। एनडीए में घमासान मचा है। आप सभी जानते हैं टीडीपी जेडीयू किंग मेकर की भूमिका निभा रहा है। चंद्रबाबू नायडू ने स्पीकर पद न लेने के बदले अमित शाह से फोन पर बात कर अपने राज्य के लिए एक लाख करोड़ का फंड मांगा और कहा कि मेरे सांसद जब भी जितना भी फंड मांगे उतना फंड हर हाल में देना होगा, वरना समर्थन वापस ले लेंगे। ये यहाँ पे टीडीपी ने बीजेपी को चेतावनी भी दे दी है और सीधे तरीके से कह दिया है कि जितना फंड हमें चाहिए आपको हर हाल में देना होगा। वहीं राज्य की सत्ता हाथ से गंवाने के बाद अब यहाँ पे बीजेडी प्रमुख नवीन पटनायक का बयान आया है। बीजेपी को दी है खुली चेतावनी। जी हाँ, पुराना दोस्त अब यहाँ पे दुश्मनी करते नजर आ रहे हैं। आपको बताते चलें, उड़ीसा में बीजेडी को सत्ता से बेदखल करके बीजेपी ने सरकार बनाई। बीजेपी यहाँ पे अब सरकार में आ गई, जिसके बाद यहाँ पे आंखें खुली हैं नवीन पटनायक की। बीजेडी सुप्रीमो नवीन पटनायक ने अपने पार्टी के नौ राज्यसभा सांसदों के साथ एक बैठक की और राज्यसभा में भाजपा को अब और समर्थन नहीं देने का स्पष्ट निर्देश दिया। यहाँ पे सरकार जाने के बाद देख सकते हैं किस प्रकार से लगातार ओडिशा में घटनाक्रम दोस्तों बदल रहा है। अभी तक बीजेडी और आंध्र की वाईएसआरसीपी एनडीए में न होते हुए भी इनका समर्थन करते थे, हर बिल पास करवाने में मदद करते थे और यहाँ पे जो संख्या बल कम पड़ता वह पूर्ति करते। लेकिन अब जब इनकी दोनों की सत्ता चली गई है तो इन्होंने बीजेपी को अब और समर्थन नहीं देने का ऐलान कर दिया है।
एनडीए में नहीं है कुछ भी ठीक, जेडीयू के खिलाफ बीजेपी ने खोल दिया मोर्चा। बिहार में नीतीश कुमार को दोबारा 2025 में मुख्यमंत्री नहीं बनने देंगे, बीजेपी नेताओं के बड़े बयान आ रहे हैं। इसी क्रम में पूर्व केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने बयान दिया, कहा कि बिहार में 2025 विधानसभा चुनाव के बाद बीजेपी नेतृत्व की सरकार बननी चाहिए। इसके लिए हमें जो भी मेहनत, तपस्या, बलिदान आदि करना होगा हम करेंगे, लेकिन 2025 में नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री बिहार का नहीं बनने देंगे। स्पष्ट है, एनडीए के सहयोगी जेडीयू के खिलाफ बीजेपी नेताओं के ये बयान दर्शा रहे हैं बिहार एनडीए में कुछ भी ठीक नहीं है, भले ही यहाँ पे साझा सरकार हो, लेकिन जेडीयू के खिलाफ बीजेपी नेताओं के ये बयान दर्शा रहे हैं कि जल्द ही बड़ा घटनाक्रम भी देखने को मिल सकता है। जेडीयू सांसद बागी मूड में नजर आ रहे हैं। मनचाहा मंत्रालय जेडीयू को नहीं मिला, मंत्री पद भी कोई खास नहीं मिले, जिसके चलते यहाँ पे असंतोष है। जेडीयू के सांसद लगातार मांग कर रहे हैं समर्थन वापसी की। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कई बार बैठकें कर चुके, लेकिन कोई ऐलान खास नहीं हुआ। तो दूसरी तरफ बीजेपी नेताओं के ये बयान स्पष्ट दर्शा रहे हैं एनडीए में कुछ भी ठीक नहीं है। दोस्तों, दिल्ली की मंत्री आतिशी की भूख हड़ताल समाप्त। आप नेता संजय सिंह ने बताई वजह, बोले अब हम संसद में करेंगे विरोध। हरियाणा से दिल्ली के लिए पानी छोड़ने की मांग को लेकर पिछले पांच दिनों से भूख हड़ताल पर बैठी आप पार्टी के नेता और जल मंत्री आतिशी की तबीयत काफी खराब हो गई, उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। आम आदमी पार्टी के नेता और सांसद संजय सिंह ने कहा कि उनके स्वास्थ्य को देखते हुए अनशन समाप्त कर दिया गया। उन्होंने कहा कि अब इस पूरे मामले को हम लोग संसद में उठाएंगे, अब हम संसद में करेंगे विरोध। यहाँ पे आप सांसद संजय सिंह ने ये वजह बताई है, जिसके बाद भूख हड़ताल समाप्त की गई है। ये थी दोस्तों आज दिन भर की सभी बड़ी खबरें और मुख्य समाचार जो आप सभी तक पहुंचाए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।